मार्क ओके ठीक है, ठीक है, ओके थैंक यू। तो चलो फिर दोबारा शुरू करते हैं, क्योंकि आवाज़ नहीं जा रही थी, थोड़ी प्रॉब्लम हो गई थी, तो it has been sorted now. तो मैं आपको बता रहा था कि आज का जो हमारा चैप्टर है वो है Noun Case का। डिटेल से हम उसी को डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे थोड़े से पहले आपको कुछ रूल दूसरे बताएंगे singular plural से संबंधित, उनकी Forms को हम कैसे चेंज करते हैं, singular plural कैसे बता, singular किसे कहते हैं, प्लूरल कैसे किसे कहते हैं, और इनमें कौन-कौन सी बातों का थोड़ा सा ध्यान में रखना है। ये बताने के बाद आपको बारह सारा डेलिब्रेशन होगा हमारा Noun Case के बारे में। Noun Case क्या है, जैसे मैंने बताया था आपको, सेंटेंसेस के अंदर हम वर्ड्स यूज करते हैं, इनकी, इन वर्ड्स की जो फॉर्म है और इनकी पोजीशन वो डिसाइड करती है उसके अर्थ का, तो उसका मीनिंग क्या है, किस मीनिंग के लिए, किस अर्थ के लिए यहाँ पर यूज हुआ है सेंटेंस के अंदर। और Noun की पोजीशन हम कौन सी पोजीशन में रखें, इसका का अर्थ निकाल, कौन सा अर्थ निकालने के लिए, ये सारी बातें सीखते हैं हम Noun Case के अंदर। यहाँ पर केस का अर्थ है अवस्था। छह Cases होते हैं और इनको डिटेल से पढ़ने के लिए पूरा वीडियो जरूर देखें इसके अंदर, क्योंकि लास्ट तक सारा का सारा मैं बताऊंगा आपको। छोटी-छोटी बातें भी बताते हैं तो थोड़ा वीडियो लंबा हो जाता है, लेकिन पर्पज़ ये है कि भाई जो इसको कुछ भी नहीं आता है, जो बिल्कुल जीरो से सीख रहा है, उसकी भी समझ में आ जाए। तो थोड़ा वीडियो लंबा रहेगा, तो इसको थोड़ा आता है, थोड़ा बैकग्राउंड है, उनको थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो आपके लिए वो रेपिटेशन होती हैं, लेकिन वो चीज़, वो चीज़ भी तो अगर सुनेंगे आप, उनको समझेंगे तो आपके लिए रिवीजन हो जाएगा। और क्योंकि ये जो ग्रामर है, English Grammar है, ये बिल्कुल मैथमेटिक्स की तरह से है। जैसे मैथमेटिक्स में अगर पहली चीज़ आपको नहीं पता, जैसे आपको काउंटिंग नहीं पता, आपको नंबर नहीं पता, आपको उसमें टेबल नहीं पता, आपको रूट नहीं पता, आपको स्क्वायर नहीं पता, आपको फिर फॉर्मूले नहीं पता, तो आगे कोई आपको कैलकुलेशन नहीं कर सकते हैं। तो फॉर्मूले सारे उसी से निकलते हैं। ठीक इसी तरह से english में आपको अगर पहले चीज़ें की नहीं पता होंगी तो आगे का रूल समझ में ही नहीं आएगा। पहले जो टर्मोलॉजी सारी मैं बता रहा हूँ, इसको अगर आप ध्यान से समझेंगे और इसको सीख लेंगे और इसको आप याद कर लेंगे, तो आगे जितने भी रूल बताते जाएंगे वो they will be damn easy for you, कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और याद भी हो जाएंगे। हालांकि मैं रिपीट भी करता हूँ कुछ जो नेसेसरी रूल्स हैं, लेकिन अगर आप साथ-साथ करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि फिर वो अच्छी आप पूरी ज़िंदगी उसको याद रखेंगे, तो आपको पढ़ने पढ़ाने में और english बोलने में लिखने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो चलो शुरू करते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ कल। चलिए।
My name is Satish Sharma. I have been in grammar teaching profession for more than 35 years.
चलिए बात करते हैं सब लोगों के।
घबराना नहीं है।
तो आप देख रहे हैं जैसे इसके अंदर चैप्टर 6 लिखा हुआ है।
Chapter six, the noun number. Number का मतलब क्या है? देखिए जैसे यहाँ पर ट्री लिखा है और नीचे इसको ट्रीज लिखा है। एक ट्री बताना हो तो आप सिंपल फॉर्म इसके यूज करते हैं, लेकिन एक से ज्यादा बताने के लिए आपने क्या किया, एस लगाया है। इसी तरह से आप ऊपर बॉक्स देख रहे हैं, एक बॉक्स बताना हो तो हम ऐसे लिखते हैं, लेकिन एक से ज्यादा हो तो हमने बॉक्सेस ई एस लगा दिया है यहाँ पर। तो यहाँ पर एस लगाया था, यहाँ पर ई एस लगाया, ये सारे रूल है मैं बताऊंगा। ये ऑक्स है, जैसे बैल होता है, एक बैल के लिए हम ऑक्स यूज करते हैं, लेकिन ज्यादा हो तो हम ऑक्सन, यहाँ पर हमने प्लूरल के लिए क्या किया, ई एन लगाया है, ठीक है। इसी तरह से आप देखेंगे मैन, एक आदमी हो तो हम एम ए एन यूज करते हैं, लेकिन एक से ज्यादा हो तो हमने अंदर का वोवल चेंज कर दिया, मैन कर दिया। तो ये सारे रूल आपको अभी बताएंगे इसके अंदर। तो मेन क्या है कि जो ऊपर वाला देख रहे हैं ये ऐसा नाउन है जो एक व्यक्ति को बताता है, एक वस्तु को बताता है, ठीक है। और नीचे वाले हैं जो एक से ज्यादा को बताते हैं। तो जो एक वस्तु को बताता है या एक व्यक्ति को बताता है उसको हम singular Noun में बोलते हैं, singular, ठीक है। और जो एक से ज्यादा को बताता है उसको हम प्लूरल बोलते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, a noun that denotes one person or thing is said to be in the singular number, ठीक है। हिंदी में इसको वचन बोलते हैं नंबर को। जैसे यहाँ पर देखेंगे boy, girl, cow, tree, book, pen. अगर आवाज वगैरह में प्रॉब्लम हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। और बिल्कुल क्लियर है तो आप बोल सकते हैं ओके बोल दीजिए, ताकि मुझे कोई कंफ्यूजन ना रहे कि आपको सुनाई दे रहा नहीं दे रहा है, जैसे स्टार्टिंग में हुआ था। चलिए अब नेक्स्ट है आपका a noun that denotes more than one person और थिंग। एक से ज्यादा व्यक्ति या वस्तु को बताने के लिए जो नाउन यूज करेंगे तो उसको हम बोलते हैं प्लूरल। क्या बोलते हैं? देखिए प्लूरल नंबर में है। तो जैसे आप बॉय का हमने क्या कर दिया, बॉयज कर दिया। गर्ल का क्या कर दिया, गर्ल्स। काउ का काउज, बर्ड का बर्ड्स, ट्री का ट्रीज, बुक का बुक्स, पेन का पेन्स, ठीक है। तो english में दो नंबर होते हैं, दस, there are two numbers in English, singular and plural, ठीक है। अब अगला जो रूल है वो ये आता है कि भाई हम प्लूरल बनाते कैसे हैं। जैसे आपने देखा किसी के साथ हमने एस लगाया, किसी के साथ ई एस लगाया, कहीं पर हमने ई एल लगाया, कहीं पर अंदर का वोवल चेंज किया। तो इसके सबके रूल हैं। ये थोड़ा रूल को हम देख लेते हैं एक बार, कि स्पेलिंग के लिए और english की जब ठीक फॉर्म यूज कर सके हम प्लूरल की, उसके लिए जरूरी होता है। ज्यादातर जो क्या है कि इसके अंदर हम एस का प्रयोग करते हैं। प्लूरल कैसे बनाते हैं, जैसे आप देख रहे हैं सबके साथ हमने एस लगाया है। तो most of in most of the cases you will add S to make the singular noun plural.
लेकिन आगे इसके वही रूल्स हैं जहां पर एस के अलावा कुछ और करते हैं प्लूरल बनाने के लिए। जैसे बताया कि जैसे अगर कोई अगर वर्ड एस से खत्म होता हो, जैसे क्लास एस से खत्म होता है या एस एच से खत्म होता है, जैसे आप देख लें बुश एस एच से खत्म होता है, और C H, C H soft का मतलब है च साउंड, जैसे मैच में आता है, मैच में बोलते हैं ना, लेकिन केमिस्ट में जैसे होता है वो हार्ड साउंड होती है सी एच की। तो यहाँ मैं किसकी बात कर रहा हूँ, जिसमें जब सी एच की सॉफ्ट साउंड हो, च साउंड हो, जैसे ब्रांच, ठीक है। और उसके बाद अगर एक्स से खत्म होता है जैसे टैक्स, तो इनके अंदर हम क्या करेंगे, प्लूरल बनाने के लिए एस के बदले ई एस लगाएंगे, इन सब के बदले जो एस से खत्म हो, एस एच से खत्म हो, सी एच से खत्म, सॉफ्ट साउंड से की साउंड, या एक्स से खत्म हो, तो आप सब में देखेंगे हमने क्लास का क्लासेस ई एस लगाया है, किसका किस ई एस लगाया है, ठीक है। एच एस एस एच से खत्म होता तो हमने क्या किया, ई एस लगाया, और सी एच एस है हमने क्या किया, ई एस लगाया है, वॉच वॉचेज ई एस लगाया है, ब्रांचेज ई एस लगाया है, और एक्स से खत्म हुआ तब भी हमने ई एस का प्रयोग किया, जैसे बॉक्स बॉक्सेस ई एस लगाया है। नेक्स्ट रूल है, अगर ओ से खत्म होता हो, देखो हमने ओ से इसमें क्यों नहीं जोड़ा, क्योंकि इनमें तो क्या है कि ऑलवेज ऐसा करेंगे हमेशा, लेकिन ओ में कुछ एक्सेप्शन है, इसलिए को दो कैटेगरी में हम पढ़ेंगे। ज्यादातर वो जो हम ओ से वो खत्म होते हैं उसके साथ ई एस ही लगाते हैं, जैसे ऊपर हमने अभी किया था मैचेस वगैरह में, जैसे buffalo buffaloes, potato potatoes, negro negroes वगैरह वगैरह, ओके, जैसे हीरो हीरोज। लेकिन कुछ ऐसे नाउन है जो ओ से खत्म होते हैं, वो अपने केवल एस लेते हैं। क्या लेते हैं, केवल एस। तो इनको आप याद कर लीजिए कि इनके साथ हम केवल एस लगाएंगे, ई एस नहीं लगाएंगे, क्योंकि रूल का अपवाद है। जैसे dynamo dynamos, canto cantos, piano pianos, kilo kilos, ठीक है, solo solos, momento momentos, photo photos, logo logos, ratio ratios, quarto quartos, stereo stereos etcetera. इसलिए ओ को दो कैटेगरी में पढ़ा हमने, ओ को हमने उस कैटेगरी में नहीं लगाया जिसमें हम ई एस लगाते हैं, क्योंकि इसमें कुछ में हम एस भी लगाते हैं। नेक्स्ट, अगला रूल क्या है, nouns adding in ending in Y, जो वाई से खत्म होते हैं, लेकिन वाई से तो बॉय भी खत्म होता है, लेकिन बॉय से पहले क्या है, ओ है, ये वोवल, तो वोवल के बजाय कॉन्सोनेंट होना चाहिए। जैसे आप देखें बेबी, वाई से पहले क्या है, बी कॉन्सोनेंट है, तो उसमें रूल लागू होगा। जिसमें वाई से पहले वोवल होगा तो उसमें ये रूल लागू नहीं होगा, वो उसमें पहले वाले रूल लागू होगा। जैसे बॉय से बॉयज हम ऐसे करते हैं, केवल एस लगाते हैं। लेकिन जो वाई से खत्म होता है और इससे पहले कॉन्सोनेंट हो, जैसे बी लगाया हुआ है, लेडी में हम डी है, ठीक है, सिटी में वाई से पहले टी है, इसी आर्मी में वाई से पहले एम है, स्टोरी में वाई से पहले आर है कॉन्सोनेंट है, पोनी में वाई से पहले एन है कॉन्सोनेंट है।
तो हम क्या करेंगे, इस वाई को चेंज करके इस वाई को हटाएंगे और इसको कन्वर्ट कर देंगे आई में, कि वाई हट जाएगा और आई हो जाएगा, और उसके बाद फिर हम ऐड कर देंगे ई एस। तो देखिए जैसे बेबी, हमने क्या किया, बी के बाद वाई को आई किया और फिर ई एस लगाया, तो सब में आप देख लीजिए ऐसे इस तरह ये रूल किया। नेक्स्ट, अगर कोई चीज़ आपको बीच में दोबारा पूछनी हो, समझ में नहीं आया तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं रिपीट कर दूंगा। अगर आप नहीं पूछते इसका मतलब है आपकी समझ में आ रहा है। The following nouns ending in F, following, ध्यान रखना सबके लिए यूज नहीं हो रहा है ये, जो ये नीचे नाउन लिखे हुए हैं केवल उनकी बात हो रही है यहाँ पर। अगर ये नाउन जो एफ या एफ ई से खत्म हो रहे हैं तो इनमें हम क्या करते हैं, प्लूरल बनाने के लिए जो एफ लास्ट में आएगा या वी एफ ई आएगा, इन दोनों को चेंज करके हम कर देंगे वी में, इसमें कन्वर्ट हो जाएगा वी में। तो ये एफ नहीं रहेगा, ये एफ ई नहीं रहेगा, इनको हटा देंगे, उसके बदले कर देंगे वी और फिर जोड़ेंगे ई एस। देखिए जैसे थीफ, तो हम क्या करेंगे, इस एफ को हटाएंगे, एफ को क्या कर देंगे, वी कर दिया और फिर ई एस जोड़ दिया, थीव्स। वाइफ में एफ ई को हटा देंगे और इसको चेंज करके एफ ई के बदले वी लगाया हमने और फिर ई एस जोड़ दिया। वुल्फ में देखिए जैसे एफ को हटाएंगे और उसके बदले वी लगाएंगे और फिर ई एस जोड़ देंगे, वुल्फ्स। तो इन सब के अंदर ऐसा करेंगे। आप देख रहे हैं ये थर्टीन है के। The nouns dwarf, hoops, scarf, wharf, take, या तो ये जो दिया है कौन कौन से, ड्वार्फ है, हुप है, स्कार्फ है, वार्फ है, इनमें दोनों चीजें लागू होती हैं। एस भी लगता है और इसको वी कर, इसको एफ या वी, वी, इसको एफ को हटाकर वी कर देते, एस में जो ऊपर हुआ है इस ये, ये भी करते हैं हम, यानी दोनों तरीके अपनाते हैं। देखिए जैसे ड्वार्फ्स भी करेंगे और ड्रवा, ये, ये आपका ड्रा, ड्राउस भी करेंगे, हुप्स भी करेंगे और हूप्स भी करेंगे, स्कार्फ भी करेंगे, स्कार्फ भी करेंगे। कितने हैं ये, चार वर्ड हैं, तो तेरह ऊपर थे, चार ही नीचे, सेवनटीन हो गए। अब अदर वर्ड्स इनको छोड़कर जो बताए हैं यहां पर, इनको छोड़कर बाकी जितने भी वर्ड्स हैं जो एफ या एफ ई से खत्म होते हैं उसमें केवल एस लगेगा, ये ध्यान रखना। जो एफ ई की बात है, एफ या एफ ई को बीच के चेंज में चेंज करते हैं, ठीक है, वो इनमें लागू होगा यहां तक, ठीक है, इसमें नहीं, इसमें केवल एस लगेगा, इसमें भी नहीं करेंगे। जैसे जो बाकी बच गए ना उसमें केवल, जैसे आप देख रहे हैं chief chiefs, gulf gulfs, safe safes, तो आप इनको याद कर लीजिए कि इनके अंदर हम एफ के एफ एफ ई को वी करते हैं और फिर ई एस लगाते हैं। बाकी Cases में हम क्या करेंगे, एस लगाएंगे तो कोई गलती नहीं होगी, क्योंकि इन चार में भी अगर आप एस भी लगाएंगे तो भी गलती नहीं होगी, क्योंकि दोनों फॉर्म एक्सेप्टेड। क्लियर। अब नेक्स्ट आपका है आप देख रहे हैं इसके अंदर कुछ ऐसे नाउन है जो जिसका हम जैसे मैन है, एम एन मैन, गूज है, डबल ऊ है, ठीक है, वुमेन है, माउस में ओ यू है, लाउस में ओ यू है, तो इनको प्लूरल बनाते समय इनके वोवल इनसाइड वोवल चेंज कर देते हैं। जैसे मैन का हमने ई कर दिया, मैन हो गया, विमेन में भी ऐसे, फुट का हमने क्या किया, फीट कर दिया, वोवल चेंज कर दिया, टूथ का हमने क्या किया, टीथ कर दिया। इनके साथ ऐसे नहीं लगाएंगे, ध्यान रखना, इनको ऐसे चेंज करते हैं। गूज का हमने गीज किया, माउस का हमने क्या किया, माइस किया, लाउस का हमने क्या किया, लाइस किया। तो इनके इनसाइड वोवल चेंज करते हैं, इनसाइड वोवल चेंज करके इनको प्लूरल बनाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका आपका आता है कुछ ऐसे नाउन है जिनका प्लूरल हम ई एन लगाकर बनाते हैं। जैसे आप ऑक्स का ऑक्सन है, चाइल्ड का चिल्ड्रन है, इसमें आर ई एन हो गया। Okay, plural of fish, fish के बारे में बताया, is fish और फिशेस दोनों है, ठीक है, फिश भी है और मतलब एक फिश के लिए भी यूज कर सकते हैं फिश, और एक से ज्यादा के लिए फिश यूज कर सकते हैं, और ज्यादा के लिए फिशेस भी यूज कर सकते हैं। लेकिन ये भी बताया जो in current English fish is the usual plural, ठीक, fish is the usual plural, fishes can be used to refer to the different kinds of fish. Fishes कब यूज करते हैं, यानी प्लूरल के लिए हम बिना एस ही यूज करेंगे ये वाला, लेकिन फिशेस कब यूज करेंगे, जब डिफरेंट काइंड्स ऑफ फिशेस की बात करेंगे, अलग अलग प्रकार की, तब हम फिशेस यूज करते हैं, अदरवाइज हम एक हो या ज्यादा हो फिश यूज करते हैं। दोनों में singular प्लूरल एक जैसा रखता है। अब आगे चीज देखिए, इस पर some nouns have the singular and plural alike, यानी अलाइक का मतलब एक जैसे, singular में भी वैसे है प्लूरल में भी वैसे है। तो ये कौन कौन से हैं, जैसे swine, sheep, deer, cod, trout, ये ना कोड, ट्राउट, सैल्मन, ये सारे के सारे मछलियों के नाम हैं, नेम ऑफ फिशेस हैं। एयरक्राफ्ट, स्पेसक्राफ्ट, सीरीज, स्पीसीज, ये एक हो या ज्यादा हो तो फॉर्म चेंज नहीं होगी। अगर एक स्वाइन की बात होती तब, तब भी स्वाइन बोलेंगे, एक से ज्यादा होगा तब भी हम स्वाइन बोलेंगे, एक सीप होगा तब भी हम सीप बोलेंगे, एक से ज्यादा सीप होगा तब भी सीप बोलेंगे, इसकी फॉर्म चेंज नहीं करेंगे। ओके, अगर इनमें चेंज कर देंगे तो क्या होगा, इसका मतलब आपको रूल पता नहीं है, वो गलती हो जाएगी, ठीक है। अगला जो इसमें दूसरा जो पार्ट है, जैसे आप देख रहे हैं pair, dozen, score, gross, hundred, thousand. अब अगर ये न्यूमरल के बाद यूज होते हैं, सपोज करो आपको टू थाउजेंड लिखना है, टू थाउजेंड लिखना है, तो हम टू थाउजेंड ऐसे करेंगे, एस तो गलत हो जाएगा, तो हमने एस नहीं लगाना है इसके अंदर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, विदाउट एस यूज करेंगे, two thousand, three thousand, two hundred, not hundreds. अगर न्यूमेरिकल के बाद करते हैं, संख्या के बाद यूज करते हैं। अगर बिना संख्या के यूज करते हैं, अपने आप में अकेले यूज होते हैं, तो भी प्लूरल बन सकते हैं। एक से देखिए आप, I bought three dozen, dozens नहीं किया क्योंकि ये थ्री के बाद यूज हुआ, थ्री डजन ऑरेंजेस। इसी तरह some people reach the age of three score and ten, three score and ten. The sari cost me five thousand, not thousands. Stone hundred weight, ठीक है, हंड्रेड, हंड्रेड इसे ही वेज, अब देखिए वेज अबाउ नाइन स्टोन, क्या लगाया, नाइन स्टोन, तो नाइन के बाद भी हमने स्टोन यूज किया। Twenty hundred weight make are एक वन टेन, मतलब हमने एस नहीं लगाया इसके अंदर। लेकिन अगर हमने करना भाई दर्जनों, जैसे डजन ऑफ, ठीक है, डजन्स, फिर क्या करेंगे हम, डजन्स, क्योंकि हजारों लोग वहां पर थे, thousands of peoples, people were there, thousands of people were there. तो जब बिना नंबर के साथ यूज होते हैं तो ये जो नेक्स्ट लाइन है pair, dozen, score, gross, hundred, thousand, तब इनके साथ एस लगता है, यानी प्लूरल बनते हैं, जैसे अपने नॉर्मल केस जैसे ऊपर तरीके बताया उसके अनुसार। नेक्स्ट है some nouns are used only in the plural. अभी ध्यान रखना, ये जो नाउन है जो तीन कैटेगरी बताई हैं, इनको अगर हम singular में यूज कर देंगे तो गलत माने जाएंगे, ये प्लूरल में ही यूज होते हैं, ठीक है। इनकी क्या यूज करना हमने, ऑलवेज प्लूरल, जब भी इनको यूज करें तो इन प्लूरल में यूज करें, singular में यूज करेंगे तो गलत हो जाएगा। अगर आप इसको singular में यूज करते हैं, ठीक है, तो ये गलत माने जाएंगे। ये बात जो मैंने बताया इसके अंदर, देखिए कौन कौन से हैं, पहली पहली कैटेगरी बताई, नेम्स ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स। कौन से instruments, which have two parts forming a kind of pair, दो, जिसके दो पार्ट जो पेयर बनाते हैं, जैसे कैंची देख रहे हैं दो पार्ट से बनती है, टंग्स जो चिमटा होता है दो पार्ट से बनता है, जैसे मैंने स्पेक्ट्रल पहने इसमें दो पार्ट है, वन एंड टू सेकेंड। तो जो इस तरह से दो पार्ट में बनते हैं, दो पार्ट से बने बनते पेयर बनाते हैं, उसके लोग हमेशा प्लूरल में यूज करते हैं, जैसे bellows, scissors, tongs, pens, pincers, spectacles, पहला कैटेगरी। ये तो इंस्ट्रूमेंट जो दो पार्ट का मतलब पेयर की तरह से होते हैं, उनको हमेशा प्लूरल में यूज किया जाता है। सीजर ही नहीं कहेंगे, क्या बोलेंगे, सीजर्स। प्लूरल में यूज करने का मतलब है इनकी फॉर्म भी प्लूरल रहेगी और इनके आगे चल के जो वर्ब लगेगी वो भी प्लूरल लगेगी, वो जो वर्ब के टाइम में बताऊंगा आपको मैं। नेक्स्ट है names of certain articles of dress. जैसे आप ट्राउजर पहनते हैं उसके दो पार्ट होते हैं ना, तो जिसके दो पार्ट, जो, जो, जो आप कपड़े पहनते हैं, गारमेंट पहनते हैं, उसके अगर दो पार्ट हैं, दो पार्ट का बना होता है, उसको भी हम प्लूरल में ही यूज करते हैं। ये सारे जो हैं हमारे उसी तरह से trousers, drawers, breeches, jeans, tights, shorts, pyjamas. जैसे बताया यहाँ पर ट्राउजर का बताया वन पार्ट एंड पार्ट, तो इसको हम ट्राउजर नहीं बोले, क्या बोलेंगे? ट्राउजर्स। क्या बोलेंगे? ट्राउजर्स। जैसे जीन भी क्या हम पहनते हैं ना, हम कहेंगे जीन, जीन पहन के, जीन्स क्या यूज करेंगे? जीन्स। अब नेक्स्ट तीसरी कैटेगरी कौन सी है? सर्टेन अदर Nouns. कुछ और नाउन हैं जो हमेशा प्लूरल में यूज होते हैं, जैसे एनल्स, थैंक्स, प्रोसीड्स। प्रोसीड्स का मतलब कब? जब सेल के रूप में यूज करते हैं, यानी कुछ आपने बेचा उससे जो आपको प्राप्त हुआ उसको प्रोसीड्स कहा जाता है, तो उसको हम एस के साथ ही यूज करेंगे। टाइडिंग्स, एनवायरन्स, नप्शल्स, ठीक है, ऑब्स्क्वीजी, देन एसेट्स, चेटल्स, इनको हमेशा प्लूरल में यूज किया जाता है। Singular में यूज करेंगे तो मिस्टेक मानी जाएगी, एरर मानी जाएगी, गलती मानी जाएगी, ठीक है। कुछ और, some nouns originally singular are now generally used in the plural. पहले ये singular में यूज होते थे, लेकिन आज ये आजकल ये प्लूरल में ही यूज होते हैं। कौन कौन से? आल्म्स, रिचेस, ईव्स। नेक्स्ट, अगला, the following nouns look plural. अगला रूल क्या है? लुक प्लूरल, यानी देखने में एस लगा हुआ उनके साथ, लेकिन इनफैक्ट वास्तव में है क्या वो? Singular. कौन कौन से बताए? पहली कैटेगरी नेम्स ऑफ सब्जेक्ट्स, जैसे मैथमेटिक्स, फिजिक्स, इलेक्ट्रॉनिक्स, ये देखने में ऐसा लगा हुआ है बट दे आर singular. जिनके साथ singular के रूप में ट्रीट किया जाता है इनको साथ वर्ब लगेगी तो singular लगती है, क्योंकि इसको हम ये क्या है, भले एस लेकर यूज हुए हैं लेकिन they are singular. Next, news, ठीक है, no news is good news today, ठीक है, तो न्यूज हमने ऐसे लगा हुआ है लेकिन ये singular के रूप में यूज होता है। Names of some common diseases, कुछ कॉमन डिजीज है उनके नाम, जैसे मीजल्स, मम्स, रिकेट्स, तो इनको भी हम singular मानते हैं भले एस लगा हुआ है। नेम्स ऑफ सम गेम्स जैसे बिलियर्ड्स, ड्राफ्ट, ये एग्जांपल देकर बताया। जैसे मैथमेटिक्स है, हमने क्या लगाया? इज लगाया, क्योंकि प्लूरल होता तो आर लगाते। No news is good news, तो भले एस लगा हुआ लेकिन हमने क्या लगाया? इज लगाया। India won by an innings, एक, एक पारी है ना, उसके बदले उसके लिए भी हमने क्या लगाया? एस लगाया। एंड थ्री रन्स। मीजल्स क्या है? इज इन्फेक्शियस, बीमारी का नाम है ना, तो हमने ऐसे भी इसका प्रयोग किया। Billiards is my favourite game, इसका यूज किया, भले एस लगा हुआ है। अब अगला है वर्ड मीन्स, इसके बारे में ध्यान से सोचिए।
अगर मीन्स आ जाए तो क्या करना, देखो मीन्स दो अर्थ में यूज होता है। एक तो वो यूज होता है इसका धन या संपत्ति, और एक मीनिंग होता है इसका तरीके, मेथड, सोर्स। जब ये धन के रूप में, वेल्थ की सेंस में यूज होता है तो it is always plural, it is always plural. और अगर ये दूसरे सेंस में यूज होता है, जैसे साधन के रूप में यूज होता है, तो वहां पर ये singular में भी यूज होता है और प्लूरल में भी यूज होता है। यानी इसको हम एस लगे को singular भी मानते हैं और प्लूरल भी मानते हैं। यानी बाय दिस मीन्स भी हो सकता है और बाय दीज मीन्स भी हो सकता है। तो बाय दिस मीन्स का मतलब हमने इसको singular माना है और बाय दीज मीन्स का हमने इसको प्लूरल माना है। लेकिन ये ध्यान रखना, जब बाय दिस मीन्स लिखेंगे तो इसके साथ हम वर्ब singular लगाएंगे, अगर कुछ वर्ब लगाना हो तो, और दीज लिखेंगे तो मतलब इसको प्लूरल मानेंगे तो साथ प्लूरल वर्ब लगाएंगे। लेकिन जब वेल्थ की सेंस में यूज होगा, धन की संपत्ति की सेंस में यूज होगा, तो ये हमेशा प्लूरल के रूप में ही यूज होगा। यानी इसके साथ मीन्स आर है, मीन्स आर, अगर उसकी इनकम की बात हो रही है, मीन्स इज नहीं आएगा। एग्जाम्पल देखने नीचे दे रखे हैं, देखिए जैसे ही सक्सीडेड बाय दिस मीन, इस तरीके से पास हुआ, सफल मिले, सफल मिले, या by these means in passing the examination, यानी एग्जाम पास करने के लिए कौन सा मेथड अपनाया, ये तरीका अपनाया या ये तरीके अपनाए, बोथ आर करेक्ट, ठीक है। लेकिन यहां पर क्या है, his means are small but he has incurred no debt. Debt की बात हो रही है, यानी उसकी जो कमाई है, धन है, संपत्ति, वो तो कम है, लेकिन फिर भी उसने कोई कर्ज नहीं ले रखा है, तो यहाँ का इसके इज नहीं आ सकता। यहाँ पर अगर इज लगा देंगे तो ये गलत हो जाएगा इस सेंस में, यहाँ पर अगर लगाएंगे तो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, आप लोगों को समझ में आ रहा है? चलिए रिस्पॉन्ड किया करो। नेक्स्ट आपका सर्टेन कलेक्टिव Nouns. अभी अगर आपको मैंने बताया था, जैसे इससे पहला जो वीडियो था उसके अंदर काइंड्स ऑफ Nouns बताए थे, पांच प्रकार के नाउन मैंने बताए थे उसके अंदर, common noun, proper noun, collective noun, material noun और एब्स्ट्रैक्ट Noun. वो इसलिए बताए थे क्योंकि उनका जब हम यूज करेंगे तो अलग अलग प्रकार के नाउन के साथ ट्रीटमेंट भी यानी रूल्स भी कुछ कुछ अलग होते हैं। जैसे यहाँ पर अभी कलेक्टिव Noun की बात कर रहे हैं, तो अगर आपको कलेक्टिव Noun देखना तो पहला वीडियो देख लीजिए। अब क्या है, सर्टेन कलेक्टिव Nouns though singular in form, singular है जी, कुछ ऐसे, सारे नहीं मैं बात कर रहा हूँ, कुछ कलेक्टिव Noun ऐसे हैं जो देखने में singular है लेकिन वो हमेशा प्लूरल में यूज होते हैं। जैसे कमेटी भी कलेक्टिव Noun है लेकिन कमेटी प्लूरल में यूज नहीं होता, ठीक है।
उसका जब कमेटी को उस पर दूसरा तरीका होता है वो बताएंगे बाद में, क्योंकि उनको हम प्लूरल कब मानते हैं वो अलग बात है, उसका रूल अलग है। लेकिन जैसे ये अगर आ गया, जैसे पॉल्ट्री आ गया, कैटल आ गया, वर्मिन आ गया, पीपल आ गया, जेंट्री आ गया, they are always plural. Plural का मतलब देखिए इनके साथ क्या लगा है, पॉल्ट्री आर, ठीक है। ये कैटल की बात है, हुज आर दीज कैटल्स, तो आर लगाया मैंने। वर्मिन डिस्ट्रॉय, डिस्ट्रॉय का मतलब अगर इसको singular मानते हैं तो डिस्ट्रॉय जाता, ठीक है। वर्ब को singular किया जाता है अगर फर्स्ट फॉर्म यूज करनी हो तो, फर्स्ट पर्सन मतलब singular सब्जेक्ट के साथ, लेकिन इसको प्लूरल माना इसलिए डिस्ट्रॉय यूज किया। Who are those people, who are those people, people है तो हमने क्या लगाया, दोज लगाया। देखो प्लूरल दोज के साथ यूज करते हैं, दोज प्लूरल के साथ यूज करते हैं और आर भी प्लूरल के साथ यूज करते हैं। देर आर फ्यू जेंट्री, ठीक है, आर लगाया। अब ध्यान रखना इनको, जब ये ऑलरेडी प्लूरल है तो इनको poultries, cattles, vermins, peoples, gentry नहीं करना है, ध्यान रखना, ये अपने आप में ही प्लूरल है। They are always plural without S, और वर्ब भी इनके साथ प्लूरल लगाना है। लेकिन एक वर्ड है पीपल, उसका ध्यान देख लीजिए, पीपल कॉमन Noun के रूप में भी यूज होता है, माने एक प्रकार की चीजों के लिए जो नाम सबके नाम है उसको कॉमन Noun कहा जाता है। इसका मतलब है नेशन, नेशन की सेंस में भी यूज होता है पीपल, तब ये कॉमन Noun होगा तो singular प्लूरल दोनों में आएगा। एक नेशन की बात करेंगे तो पीपल आएगा, एक से ज्यादा की बात करेंगे तो पीपल्स हो जाएगा। देखिए जैसे the Japanese are a hard working people, a लगाया, क्या लगाया, ए लगाया। There are there are many different peoples, many आएगा ना प्लूरल है तो क्या लगाया, पीपल्स इन यूरोप। यूरोप के अंदर अलग अलग नेशंस हैं, अलग अलग प्रकार के राष्ट्र हैं। अच्छा, नेक्स्ट रूल है आपका कंपाउंड Nouns. कंपाउंड Noun का मतलब होता है जिसके अंदर एक से ज्यादा शब्द मिलकर कोई Noun, जैसे कमांडर इन चीफ में तीन वर्ड से मिलकर एक वर्ड बना है, इसको कंपाउंड Noun कहा जाता है। तो इसका रूल क्या है कि जो प्रिंसिपल वर्ड है यानी चीफ वर्ड है उसके साथ हम एस लगाते हैं। जैसे कमांडर इन चीफ में कमांडर है तो कमांडर्स के साथ लगाया, ठीक है। कोर्ट ऑफ मेल के अंदर कोर्ट्स है, कोर्ट तो कोर्ट्स के अंदर लगाया। सन ऑफ सन इन लॉ है तो सन्स पर है तो सन्स करेंगे। डॉटर इन लॉ है तो डॉटर के साथ एस लगाएंगे, डॉटर इन लॉ। स्टेप सन है तो स्टेप सन्स हो जाएगा। स्टेप डॉटर है तो डॉटर के साथ लगाएंगे, ठीक है। मेड सर्वेंट है तो मेड सर्वेंट्स हो जाएगा। लेकिन मैन सर्वेंट है तो ध्यान रखना, अगर मैन सर्वेंट है तो सर्वेंट्स भी करेंगे और मैन एम एन मैन भी करेंगे, दोनों चीज करेंगे, इसका ध्यान रखना। पासर बाय, लुकर्स ऑन, ठीक है, मैन ऑफ वार वगैरह। अच्छा, ये मैं छोड़ रहा हूं क्योंकि ये क्या है, ये many nouns taken from other languages, तो उनके अलग फॉर्मूले हैं, तो इनको आप देख लीजिए, ठीक है। इसको मैं डिस्कस नहीं कर रहा, इनके अलग मतलब हुआ है क्या, जैसा दे-, जैसा दे रखा वैसा ही याद करना। जैसे इरेटम का इरेटा होता है, ठीक है, फॉर्मूला का फॉर्मूली भी होता है और फॉर्मूलाज भी होता है, ठीक है। तो ये आप देख लीजिए इसके अंदर, इसको मैं डिस्कस नहीं कर रहा। मैं कैटेगरी बता रहा हूँ कुछ चीज़ें, क्योंकि मैं लंबा वीडियो ना हो जाए इसलिए कुछ चीज़ों को हम थोड़ा स्किप कर रहे हैं। मेन मेन रूल बता रहा हूँ मैं आपको, वो पढ़ने से समझ में आ जाएंगे। अब यह है कि some nouns have two forms of plural. Plural की दो फॉर्म होती हैं, दोनों का कुछ मीनिंग अलग अलग होता है। जैसे ब्रदर देखेंगे, एक ब्रदर्स है, एक ब्रदरन है, ठीक है। इसी एक कहते तो ब्रदर का मतलब होता है एक ही पेरेंट्स के जो बच्चे, बच्चे, मतलब बेटे होते हैं, और ब्रदरन का मतलब एक सोसाइटी में रहना, मतलब एक सोसाइटी के जो सदस्य होते हैं उनको ब्रदरन कहा जाता है। क्लोथ देखेंगे तो क्लोथ्स एस लगाया, इसका मतलब kind of pieces of cloth, और क्लोथ्स यूज करते हैं मतलब गारमेंट जो सिलाई सिलाई जैसे पहने इसको क्लोथ्स यूज करते हैं, ठीक है। इसी तरह डाई, डाइस, डाइस, सब मीनिंग दे रखे हैं इसके अंदर। तो मैं सिर्फ कैटेगरी बताता हूँ, जस्ट आपको देख लेना है इनको, ठीक है। Some nouns have two mean, two meanings in the singular but only in the singular, one in the plural. Singular में दो मीनिंग है, जैसे द रेडियंस और लैंप, लेकिन प्लूरल का यूज करेंगे तो इसमें केवल लैंप्स के लिए यूज होगा। इसका मतलब ये है, अगर आपको लैंप्स के लिए यूज करना है तो सिंगुलर यूज नहीं कर सकते। हाँ, लाइट प्रकाश के लिए यूज करना है तो आप सिंगुलर में भी यूज कर सकते हैं, प्लूरल में विदाउट एस भी कर सकते हैं और विद एस भी कर सकते हैं। इसे पीपल अगर नेशन के लिए यूज करना है तो आप सिंगुलर प्लूरल दोनों में यूज कर सकते हैं। लेकिन अगर आप व्यक्तियों के बारे में बात करते हैं, केवल आप इसकी विदाउट, विदाउट एस यूज करेंगे, एस नहीं लगा सकते उसके साथ। इसी से बताया प्रैक्टिस, प्रैक्टिस का मतलब एक तो होता है हैबिट, और एक किसी प्रोफेशन का अभ्यास करना। अगर हैबिट्स के जो बात के बारे में यूज करना है तो आप उसमें प्लूरल यूज कर सकते हैं, सिंगुलर भी एक हो तो एक हैबिट के लिए आप यूज करेंगे हैबिट, वो एक से ज्यादा यूज करेंगे प्रैक्टिस, हैबिट्स के लिए प्रैक्टिसेस। लेकिन जब अभ्यास की बात आए तो उसके लिए केवल सिंगुलर में यूज करेंगे, प्लूरल प्रैक्टिसेस कर देंगे तो गलत हो जाएगा, ठीक है। इस तरह नेक्स्ट कैटेगरी क्या है, some nouns have one meaning in the singular and two in the plural. अब इसमें उल्टा, कलर बना एक ही फॉर्म है प्लूरल, लेकिन मीनिंग दो है, ठीक है। एक तो अलग अलग प्रकार के रंग और एक है झंडा, जो अब जैसे कलर्स का मतलब जैसे हमारे देश का झंडा है, ठीक है, किसी रेजिमेंट का झंडा। इसी तरह से कस्टम, कस्टम अगर singular में इसका मीनिंग है हैबिट और प्लूरल में इसका मीनिंग दो मीनिंग हो जाएगा, एक तो हैबिट्स हो जाएगा और एक ड्यूटीज। अगर ड्यूटी की बात करेंगे, कहने का हम करना हो कि भाई कस्टम ड्यूटी, तो कस्टम ड्यूटी नहीं बोला, क्या बोलेंगे? कस्टम्स ड्यूटी। क्या हो जाएगा? Customs duties. इफेक्ट देखेंगे आप, इफेक्ट मतलब रिजल्ट, लेकिन इफेक्ट्स अगर है तो एक तो इसका प्लूरल के लिए इफेक्ट्स के लिए आ जाएगा और दूसरा प्रॉपर्टी संपत्ति के लिए आएगा इफेक्ट्स। मैनर अगर आपको यूज करना है तो मेथड तरीका, एक से ज्यादा तरीके होते हैं, मैनर्स यूज करते हैं, लेकिन प्लूरल में मैनर्स यूज करते हैं दो तरीके से, एक तो इसका, एक दूसरा मीनिंग होता है करेक्ट बिहेवियर, यानी तौर तरीके किसी के, उसे मैनर्स। और तौर तरीके के लिए यूज करना हो, किसी के व्यवहार के बारे में बात करनी हो तो उसे मैनर यूज नहीं कर सकते, मैनर्स ही करेंगे। इसलिए इन चीजों को ध्यान में रखना है। मोरल, मोरल का मतलब ए मोरल लेसन, एक नैतिक कोई बात बताते हैं जब उसको, और मोरल से अगर यूज करते हैं तो मोरल लेसन से हो जाएगा, और दूसरा कंडक्ट, व्यवहार। नंबर, क्वांटिटी, ठीक है, और जो नंबर्स यूज करते हैं तो क्वांटिटीज, और दूसरा वर्सेस, वर्सेस का मतलब जैसे हम पोएम लिखते हैं ना उसके अंदर आता है। पेन, singular सफरिंग, दर्द, पेन्स यूज करेंगे एक तो सफरिंग्स हो जाएगा, दूसरा उसका एफर्ट, किसके लिए यूज करेंगे? एफर्ट के लिए यूज करेंगे। केयर एंड एक्सर्शंस मतलब जो प्रयास करते हैं, ठीक है, पेन्स, कि उसने उसको पालन पोषण करने में पेन्स लिया, पेन्स लिया यानी मेहनत की। प्रोपोजिशन, ठीक है, प्रीमिस का मतलब प्रोपोजिशन, ठीक है, कोई शर्त, और प्रीमिस, प्रीमिसेस का मतलब एक तो प्रोपोजिशन और एक बिल्डिंग, बिल्डिंग के रूप में यूज करना हो तो कभी भी या प्रीमिस नहीं आएगा, प्रीमिसेस ही आएगा इसके अंदर। क्वार्टर, चौथा भाग, प्लूरल में कह सकते हो एक तो चौथे भाग, ठीक है, लेकिन अगर लॉजिंग्स यानी रहने के स्थान के रूप में कि जिसकी जो बिल्डिंग है उसके सेंस में यूज करेंगे तो हमेशा क्वार्टर्स आएगा। जैसे हम हेड क्वार्टर यूज नहीं करते, क्या करते हैं? हेड क्वार्टर्स, ठीक है। इससे तो ग्राउंड, ग्राउंड के दो अर्थ हैं, एक तो जमीन और एक दूसरा होता है रीजन यानी कारण। दो हो गए मीनिंग इसके। प्लूरल में करेंगे तो इसके तीन मीनिंग हो जाएंगे, ठीक है। जैसे एक तो ग्राउंड जो आप उसके चारों तरफ होता है, तो रीजन्स और ड्रेसेस। अब next, some nouns have different meanings in the singular and plural. इस singular मीनिंग अलग और प्लूरल कर दिया तो मीनिंग अलग। तो कौन से मीनिंग के लिए यूज करना, उसी वही फॉर्म यूज करनी है। अगर आपको एटमोस्फियर के रूप में हवा की बात करनी हो तो विदाउट एस करेंगे, और किसी के गलत तरीके की बात करेंगे, तौर तरीके की बात करेंगे तो उसमें एयर्स आ जाता है।
फायदे की बात करेंगे, अच्छे की बात करेंगे, भले की बात करेंगे, गुड आएगा। अगर गुड्स हो जाएगा तो उनका मतलब गुड एडजेक्टिव भी होता है, लेकिन यहाँ पर नाउन के रूप में good, there is no good in it, यानी कोई there is no benefit in it, कोई भला नहीं है, तो उसके सेंस में यूज होता है। और वैसे तो एडजेक्टिव है, लेकिन नाउन में अगर सामान के रूप में यूज करना आपको तो गुड्स यूज करेंगे। कंपास, ठीक है, एक्सटेंट या रेंज, दायरा, और कंपासेस का मतलब इंस्ट्रूमेंट जो ड्राइंग में यूज करते हैं ना, जैसे देखिए आपने बना रखा है, ये कम, इसको यूज करेंगे तो हमेशा क्या होगा, ये कंपासेस होगा। रिस्पेक्ट, सम्मान, लेकिन रिस्पेक्ट होगा तो क्या हो जाएगा, कॉम्प्लीमेंट्स। कहते हैं ना मेरा, मेरे नमस्ते कहना हो उसको, तो उसमें तो उसमें हम यूज करते हैं रिस्पेक्ट्स, नॉट रिस्पेक्ट। फिजिक मतलब मेडिसिन, और फिजिक्स का मतलब natural science. Iron a kind of metal, लेकिन आयरन्स का मतलब फैटर्स जो लोहे की छड़े होती हैं, जैसे ऐसे ऐसे होती है ना जो लोहे की, उनको आयरन्स बोलते हैं। फोर्स, स्ट्रेंथ, लेकिन फोर्सेस the troops, forces में आर्म फोर्सेस हम यूज करते हैं। नेक्स्ट आगे है आपका, it is usual to say Miss Smiths. Miss Smiths यानी singular होगा तो मिस स्मिथ होगा, और उस मतलब जैसे लड़कियां स्मिथ, उनका सरनेम क्या स्मिथ है, तो उनको हम क्या कर देंगे, मिस स्मिथ्स कर देंगे। Abstract noun have no plural, they are uncountable. Uncountable मैंने बताया था ना, उनके प्लूरल फॉर्म नहीं होती है ना, उनके साथ हम ए एन लगाते हैं, जैसे होप, चैरिटी, लव, काइंडनेस, के। लेकिन कुछ जो अगर आपको देखा है ना, जो आपको लगे कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन है लेकिन उनके साथ प्लूरल लगा, इसका मतलब फिर उनका मीनिंग चेंज हो जाता है, ठीक है। यानी जैसे एक्ट से एक्शन का नाम हो गया ना, एक्शन नाम के बदले हम उस तरह की व्यवहार, उस तरह की प्रक्रियाएं, जैसे प्रोवोकेशन, प्रोवोक माने किसी को उत्तेजित करना, और प्रोवोकेशन को उत्तेजित करने का कार्य, उसका नाम, तो उस कार्य के नाम के रूप में यूज करें प्रोवोकेशन आएगा। लेकिन ऐसे इंस्टांसेस जिसमें प्रोवोकेट प्रोवोकेट किया होगा तो उसमें हम प्रोवोकेशंस यूज करते हैं, ठीक है। काइंड का मतलब दयालु, लेकिन काइंडनेस जिसके अंदर दयालुता हो, नाम के रूप में यूज करना हो तो एब्स्ट्रैक्ट नाउन हो गया। लेकिन ऐसे दयालुता वाले कार्य है उसके रूप में यूज करेंगे तो फिर काइंडनेस हो सकता है, यानी कॉमन नाउन के रूप में यूज हो रहा है, ठीक है। इसी तरह से आप देखेंगे names of substances are also uncountable and are not referred therefore used in plural. जो मटेरियल नाउन मैंने बताया था वो भी, जैसे मिल्क को मिल्क्स नहीं करते हैं, ओके, जब करते थे जैसे ये कुछ चेंज हो जाएंगे इनके जो ना, आयरन, टिन और वुड्स, इनके साथ जब एस होगा तो इनके मीनिंग अलग हो जाता है। जैसे कॉपर धातु का नाम है, अगर कॉपर्स कर दें मतलब कॉपर क्वाइंस, आयरन धातु का नाम है लेकिन आयरन्स करेंगे तो फैटर से नहीं छड़े, ठीक है। टिन धातु का नाम है लेकिन टिन्स करेंगे मतलब कैंस मेड ऑफ टिन। इसलिए वुड जंगल तो लकड़ी का नाम है, लेकिन अगर एस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, फॉरेस्ट, मीनिंग चेंज हो जाएगा।
तो ये था आपका पूरा का पूरा आपका प्लूरल से संबंधित, सिंगुलर प्लूरल से संबंधित। ये बहुत इंपॉर्टेंट रूल्स है, इनको आप ध्यान से देखिए, क्योंकि हम इनको जनरली सीख में पढ़ाते नहीं क्लास के अंदर, तो बच्चों को इतना ध्यान नहीं रहता। तो ये मैं आपको जो, क्योंकि ऑनलाइन पढ़ा रहा हूँ तो मेरे को there is no scarcity of time, आपको अंदर पेशेंस होना चाहिए। तो I discuss each and everything in this class, ठीक है। लंबे लंबा वीडियो होता है, लेकिन सीखने के लिए थोड़ा पेशेंस रखना पड़ता है। अगर आपके में हिम्मत नहीं हो तो आप इसको दो बार भी देख सकते हैं, ठीक है। अब आया हमारा Noun केस। क्या है Noun केस? मैंने बताया छह केस होते हैं। किसके केस है? Noun के। जैसे देखिए आप एग्जाम्पल देखिए, जॉन थ्रू ए स्टोन। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसके अंदर जॉन सब्जेक्ट है और थ्रू ए स्टोन प्रेडिकेट है। मैंने बताया सब्जेक्ट, एक तो होता है सब्जेक्ट, और जिसके बारे में बात करते हैं वो किसके बारे में बात करें? जॉन के बारे में। और जो कुछ बताया जाता है जॉन के बारे में क्या पता है? थ्रू ए स्टोन, एक पत्थर फेंका था, तो उसको क्या बोलते हैं? प्रेडिकेट। ये मैंने पहले बताया था। तो ये क्या है? प्रेडिकेट। प्रेडिकेट को अगर आप ध्यान से देखें तो इसके अंदर दो चीजें हैं, एक तो थ्रू यानी फेंका यानी एक्शन, और दूसरा क्या फेंका, स्टोन। तो जिसके अंदर हो गए जो एक्शन को बता उसको बोलते हैं वर्ब, और जिस पर काम हुआ उसको बोलते हैं उसका ऑब्जेक्ट। क्या बोलते हैं उसका? ऑब्जेक्ट। तो यहां पर जॉन भी Noun है और स्टोन भी Noun है, लेकिन जो जॉन है वो वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में यूज हुआ है और स्टोन है वो वर्ब के, इस वर्ब के ऑब्जेक्ट के रूप में यूज हुआ है। तो ये पोजीशन है Noun की, यानी वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में यूज हो सकता है, वर्ब के ऑब्जेक्ट के रूप में यूज हो सकता है। तो इसी से दो केस निकलते हैं, आप देख रहे हैं जैसे नॉमिनेटिव और एक्यूजेटिव या ऑब्जेक्टिव। मतलब जो इसमें बताया कि कोई जब ये Noun या आगे चलकर आप प्रोनाउन ही पढ़ेंगे, Noun है या pronoun, is used as the subject of a verb. जैसे वहां पर थ्रू के थ्रू वर्ब उसके सब्जेक्ट के रूप में हमने जोन यूज किया, तो वो उसको हम क्या बोलेंगे? Is said to be in the nominative case. और अगर कोई भी Noun या प्रोनाउन वर्ब के ऑब्जेक्टिव रूप में यूज हो, जैसे वहां पर स्टोन यूज हुआ, तो इसको कहेंगे ये ऑब्जेक्टिव या एक्यूजेटिव केस में है, ठीक है। अगर निकालना हो कि कैसे टू फाइंड नॉमिनेटिव, नॉमिनेटिव ढूंढना हो तो क्या करेंगे हम, हु लगा देंगे और व्हाट लगा देंगे बिफोर द वर्ब, ठीक है, यानी हु थ्रू, तो आंसर क्या हो जाएगा? जॉन थ्रू।
मैंने आपको इतना ध्यान नहीं रखना है, सिर्फ आप ये देख लीजिए, जो ये वर्ब है इसके आगे आता है नॉर्मली सब्जेक्ट और इसके पीछे आता है इसका ऑब्जेक्ट। तो ये वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में है, नॉमिनेटिव केस में है, ये वर्ब के ऑब्जेक्ट में है, ये एक्यूजेटिव केस में है। जैसे आप देखिए यहाँ पर the horse kicked the boy, तो हॉर्स, द हॉर्स के बारे में बात कर रहे हैं, क्या किया उसने, लात मारी, किसको मारी, बॉय को मारी। तो इसके अंदर ये प्रेडिकेट है, प्रेडिकेट में किक्ड वर्ब है, तो वर्ब का सब्जेक्ट है हॉर्स, वर्ब का ऑब्जेक्ट है बॉय। तो हॉर्स किस केस में है, डोमिनेटिव केस में है। वर्ब किस केस में है, सॉरी बॉय किस केस में है, वर्ब के ऑब्जेक्ट के रूप में है, तो यानी एक्यूजेटिव या ऑब्जेक्टिव केस में है। Clear. Next, a noun which comes after preposition, जो प्रीपोजिशन के बाद आए, जैसे ऑन द डेस्क, इसके बाद आया प्रीपोजिशन के बाद आया, is said to be in the accusative case, क्योंकि ये प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट कहलाता है। जैसे हम लिखा ना, he is going to school, going to school, तो स्कूल टू का ऑब्जेक्ट कहलाएगा स्कूल, और ये भी वर्ब का ऑब्जेक्ट हो चाहे प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो, दोनों ही एक्यूजेटिव केस में होते हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट, जैसे read the following sentence, Hari broke the windows. Okay, तो विंडो कैसे है यहाँ पर, ब्रोक के ऑब्जेक्ट के रूप में यूज हुआ है। द विंडो वाज ब्रोकन, यहाँ पर विंडो सब्जेक्ट के रूप में यूज हुआ है। तो यहाँ ये समझाया गया है कि चाहे सब्जेक्ट में नाउन यूज हो चाहे वर्ब के ऑब्जेक्ट में यूज हो, यानी उसकी फॉर्म अलग नहीं होती, प्रोनाउन की अलग होती है, लेकिन नाउन में देखने में एक जैसा लगेगा। इसलिए जब तक उसको सेंटेंस में यूज ना कर लें तब तक हम ये नहीं बताएंगे ये सब्जेक्ट है या ऑब्जेक्ट है। मान लें हम जैसे राम की बात कर रहे हैं, अगर हम कहते हैं कि मैं I teach Ram, I teach Ram, तो राम क्या है, टीच के ऑब्जेक्ट के रूप में यूज हुआ है। और अगर मैं कहूँ कि राम, यहाँ अगर मैं ऐसे लिखता हूं राम टीचेज मी, तो यहाँ पर राम टीच के सब्जेक्ट के रूप में यूज हुआ, तो यहाँ पर नॉमिनेटिव केस में होगा और यहाँ पर ऑब्जेक्टिव एक्यूजेटिव केस में होगा। क्योंकि देखने में तो यहाँ पर भी एक ऐसा राम है और यहाँ पर भी राम है। यानी वर्ब को मतलब जब किसी नाउन को सब्जेक्ट के रूप में यूज करते हैं तो कहेंगे कि ये नाउन है, और उसके ऑब्जेक्ट के रूप में करेंगे, सॉरी वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में कहेंगे नॉमिनेटिव केस में है, वर्ब के ऑब्जेक्ट के रूप में यूज करेंगे तो कहेंगे ये एक्यूजेटिव केस में है, क्योंकि फॉर्म में यानी उसकी एंडिंग नहीं है कि उसको अलग कर देते हो।
कि singular में ऐसे हैं तो प्लूरल में हमने जैसे बॉय का बॉयज किया, ऐसे नॉमिनेटिव और एक्यूजेटिव में कोई देखने में फर्क नहीं पता लगेगा आपको। Noun का फर्क किसमें होगा? प्रोनाउन में मिलेगा, ठीक है, उसकी फॉर्म अलग होती है, इसलिए अभी सीख रहे हैं इसको, उसमें ध्यान रखना है आपको। अब देखिए इसके अंदर अगला sentence, Ram gave a ball. Gave verb है, अभी आपने पढ़ा कि राम इसका सब्जेक्ट है और बॉल इसका ऑब्जेक्ट है, लेकिन अब दूसरा sentence, Ram gave Hari a ball. यहां पर एक व्यक्ति किसको दी? हरि को दी, क्या दिया? बॉल दिया। तो इसके दो ऑब्जेक्ट हो गए, एक हरि, एक पहला ऑब्जेक्ट, ये दूसरा ऑब्जेक्ट बॉल। तो जो व्यक्ति है उसको अगर दो ऑब्जेक्ट जब लिख, लिखते हैं तो उसमें हमेशा जो पर्सन है वो वर्ब के तुरंत बाद आता है और जो वस्तु है उसके पहले आता है। जब भी दो ऑब्जेक्ट लिखेंगे तो हम क्या करेंगे? पर्सन को हमेशा वर्ब के तुरंत बाद लिखेंगे और थिंग्स को उसके बाद लिखा जाएगा। तो जो व्यक्ति होता है दो ऑब्जेक्ट में वो हमेशा इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट होता है। वर्ब जैसे यहां पर ये हरी क्या है? वर्ब गेव का इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, और बॉल क्या है? ये थिंग है, तो ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है, इसका वर्ब का डायरेक्ट ऑब्जेक्ट है। पोजीशन ध्यान रखना, it will be notice that the position, ध्यान रखना, position of indirect object is immediately after the verb and before the direct object, before the direct object. और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हमेशा पर्सन होगा, ध्यान रखना। ओके, तो अगर हम उसको पर्सन को बाद में लिखेंगे तो फिर हमें बताना पड़ेगा, उसमें प्रीपोजिशन लगानी पड़ेगी। जैसे Ram gave Hari a ball, ठीक है, अगर हम पहले बॉल लिख देंगे तो फिर हम उसको हरी का ऐसे नहीं लिख सकते, फिर हमें टू लगाना पड़ेगा, टू, तो इसके अंदर टू हरी। तो यहाँ पर गेव का ऑब्जेक्ट हो गया बॉल और टू प्रीपोजिशन है तो प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट कहलाएगा, ठीक है। तो इसमें दो ऑब्जेक्ट नहीं है, गेव का बॉल ऑब्जेक्ट है और टू का ऑब्जेक्ट है हरी। बिना प्रीपोजिशन के यूज करना है तो हरी को पहले लिखना पड़ेगा, जैसे इसमें आया है यहाँ पर। ये उन्हीं वर्ब के साथ दो ऑब्जेक्ट आते हैं जिसका मतलब होता है, अर्थ होता है किसी के कुछ देना या किसी के लिए कुछ करना, ठीक है। तो ये देखा, we see that the indirect object of a verb denotes the person, यानी to whom something is given, किसको दिया जाता है, और for whom something is done, किसको कुछ दिया जाता है, किसके लिए क्या किया जाता है, उस व्यक्ति को हम बोलते हैं इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट में, जो वर्ब के तुरंत बाद लिखा जाता है। अगर उसको प्लेस चेंज कर दें, किसी को दिया गया तो टू का प्रयोग करेंगे, उसके लिए किया गया तो फॉर यूज करेंगे, जैसे आप देखेंगे इसके अंदर। Fetch the boy a book.
मतलब लड़के के लिए किताब ले आओ। Fetch a book for the boy, यहाँ पर हमने फॉर यूज किया। किसी के लिए कुछ करते हैं तो फॉर लगाएँगे और किसी को कुछ देते हैं तो टू लगाएँगे। अगर उसकी पोजीशन चेंज करेंगे तो पर्सन को बाद में लिखेंगे, तो ध्यान रखना। तो अभी आपने दो Cases कर लिए, कौन सा किया? नॉमिनेटिव एंड एक्यूजेटिव। नॉमिनेटिव का मतलब वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में यूज होगा, ठीक है। जैसे मैं पढ़ाता हूं या टीचर पढ़ाता है, द टीचर टीचेस, तो टीचेस वर्ब का सब्जेक्ट कौन है? टीचर, तो वो नॉमिनेटिव केस में है। टीचर स्टूडेंट्स को पढ़ाता है, the teacher teaches the students, तो किसको पढ़ाता है? स्टूडेंट्स को पढ़ाता है। तो स्टूडेंट्स क्या हो जाएगा? वर्ब के ऑब्जेक्ट हो जाएंगे, यानी नॉमिने एक्यूजेटिव केस या ऑब्जेक्टिव केस में होगा। मैं स्कूल जाता हूं, आई गो टू स्कूल, तो यहाँ पर टू, टू के बाद स्कूल आया है, तो ये टू का ऑब्जेक्ट कहलाएगा, तब भी ये ऑब्जेक्टिव केस या एक्यूजेटिव केस में कहलाएगा। ये था नॉमिनेटिव और एक्यूजेटिव के बारे में। अब तीसरा पजेसिव, क्या है? पजेसिव केस। पजेसिव केस क्या है? ये देखिए एग्जाम्पल देखिए, दिस इज राम्स अम्ब्रेला। क्या है? राम्स अम्ब्रेला। राम्स अम्ब्रेला का मतलब है umbrella, the umbrella belonging to Ram, Ram की umbrella. The form of noun Ram, क्या चेंज किया हमने इसको? अपोस्ट्रोफी एस लगाकर राम्स कर दिया। किस क्या बताने के लिए? ओनरशिप बताने के लिए, पोजेशन बताने के लिए, राम की है, उसकी पोजेशन में है। इस तरह जो, जो राम्स है वो नाम क्या कहलाता है? पॉजेसिव केस में कहलाता है, या पॉजेसिव दूसरा नाम इसका जेनेटिव केस। क्या है? जेनेटिव केस। ये बात नहीं कि हमेशा पोजेशन को ही बताए, कुछ और भी बताता है। क्या बताता है? It is use to denote authority, sorry authorship, origin, kind etcetera. देखिए जैसे कैसे शेक्सपियर्स प्लेज, तो इसका मतलब ये नहीं कि सब इस प्लेज का मालिक शेक्सपियर है, बल्कि आपका मतलब है ओरिजिन को बताया, ऑथरशिप बताई। इसने ऑथर कौन है इसका author? The plays written by by Shakespeare. ये मदर्स लव, मदर्स लव का नहीं मतलब लव की मालिक माँ है, बल्कि मतलब क्या है? काइंड बताया, द ओरिजिन कहाँ से, the love felt by a mother. The president speech, president speech का मतलब ये नहीं उसका मालिक है, बल्कि क्या है? The speech delivered by the president, यानी ओरिजिन कहां से हुआ उसका, ठीक है। मिस्टर अग्रवाल हाउस का मतलब है कि the house where Mister Agarwal lives, उसका रेजिडेंस, उसका रेजिडेंस। अशोक स्कूल का मतलब क्या हुआ? The school where Ashok goes, यानी जहां पर स्कूल अशोक पढ़ता है, ठीक है। ये चिल्ड्रंस प्लेग्राउंड का मतलब क्या है? ये playground for children, for children, ये नहीं कि उसके मालिक चिल्ड्रन है, ठीक है। ए वीक्स हॉलीडे, तो ये मतलब a holiday which last a week, मतलब किस प्रकार कितनी है, इसकी अमाउंट बताया।
तो ये था आपका पॉजेसिव केस। क्या है? पॉजेसिव केस। इसको जेनेटिव केस भी बोलते हैं, पॉजेसिव केस बोले, जेनेटिव केस क्या बोले। इसमें जो ध्यान रखने वाली बातें होती हैं वो है कि पॉजेसिव की जो फॉर्म है, इन पॉजेसिव बनाते कैसे कैसे हैं, ये ध्यान में रखना होता है, इसमें गलती होती है। ठीक है, तो देखिए क्या करते हैं हम, when the noun is singular, जब singular noun हो तो पॉजेसिव केस बनाने के लिए हम क्या करते हैं, ये जो ऊपर कॉमन है इसको अपोस्ट्रोफी कहा जाता है और इसका एस, अपोस्ट्रोफी एस का यूज करते हैं जनरली से। The books, the boys books, लड़के की किताब, ठीक है, द किंग्स क्राउन, किंग के साथ हमने अपोस्ट्रोफी लगाया, ठीक। लेकिन कई बार जब बहुत सारी ऐसे की साउंड आ रही हो, जैसे letter S is omitted in a few words where too many hissing sounds, hissing sound शै की साउंड आ रही हो, ठीक है, कम टुगेदर। जैसे देखें फॉर कॉन्साइंस से, कॉन्साइंस एक सह यहाँ आ रहा है, एक यहाँ आ रहा है, फिर एक और लगाते तो वो एस आता, फिर एक होता है, तो there are too many S S sound, तो वहां पर हमने क्या किया, एस को हटा दिया कुछ केसेस के अंदर। इन सब में आपने ऐसे ही देखें एस को हमने ओमिट किया हुआ है। नेक्स्ट, अगर प्लूरल हो, जैसे बॉय के साथ हमने अपोस्ट्रोफी एस लगाने, अगर बॉयज हो, लड़कों का बताना हो और एस एस से खत्म हो रहा है ना, तो केवल अपोस्ट्रोफी लगेगा बाद में। तो इसका मतलब देखिए, अगर हम ऐसे लिखते हैं लड़कों का, और ये देखते हैं फॉर्म मतलब एक लड़के का, ये ध्यान रखना, ओके। अब ऐसे प्लूरल जो एस के साथ खत्म नहीं होते हैं, जैसे man plural M E N, children S के साथ खत्म नहीं होते, तो इनको हम पॉजेसिव वैसे बनाते हैं जैसे singular के बनाते हैं, यानी अपोस्ट्रोफी भी लगाते हैं और एस भी लगाते हैं, ये ध्यान रखना। केवल अपोस्ट्रोफी नहीं लगाएंगे इनमें, इनमें अपोस्ट्रोफी भी लगाएंगे, एस भी लगाएंगे। नेक्स्ट, when a noun और हाँ, when a noun or a title consists of several words, कई शब्दों से मिलकर बना हो, the possessive sign is attached only to the last word. जैसे the king of Bhutan's visit, visit किसकी है? राजा की, भूटान के राजा की। लेकिन अपोस्ट्रोफी एस हमने कहां लगाया? जो ये है टाइटल, ये नाउन बना द किंग ऑफ भूटान, तो उसकी विजिट है तो हमने क्या लगाया? जो लास्ट वर्ड भूटान है तो उसके साथ अपोस्ट्रोफी एस लगा, king of Bhutan's. The prime minister of Mauritius की स्पीच कर बतानी हो तो मॉरिशस की स्पीच नहीं है, वो प्रधान, मॉरिशस के प्रधानमंत्री की स्पीच है, लेकिन टाइटल जब लिखते हैं नाउन को बनाया हमने तो लास्ट वर्ड मॉरिशस आता है, इसलिए लास्ट वर्ड के साथ ही हम अपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे, राइट। नेक्स्ट।
When two nouns are in opposition, ये आगे केस आएगा, जब एक नाउन के साथ हम उस नाउन को एक्सप्लेन करने के लिए उसका दूसरा नाउन लगाते हैं। जैसे मैं कहूँ कि my my brother a doctor has gone to America, तो यहाँ माय ब्रदर और डॉक्टर दोनों एक ही व्यक्ति के लिए है, दोनों नाउन है। तो डॉक्टर मैंने क्या यूज किया कि जो डॉक्टर है, तो पहला नाउन को एक्सप्लेन करना तो दूसरा नाउन जो साथ में रखा जाता है उसको बोलते हैं नाउन इन अपोजिशन, अभी बाद में आएगा ये। तो अगर कोई भी जैसे नाउन इन अपोजिशन हो तो बाद वाले नाउन के साथ लगाते हैं। जैसे देखिए करीम एंड सॉरी ये है आपका that that is Tagore the poet's house, तो टैगोर पोएट का घर है, ठीक है। तो पोएट इसमें ये एक नाउन है, इसको एक्सप्लेन करने के दूसरा नाउन आया है, तो हमने क्या किया, अपोस्ट्रोफी एस बाद वाले के साथ लगाया। दूसरा, also when two nouns are closely connected the possessive is put to the later later. अगर दो नाउन क्लोजली कनेक्टेड हो तो हम, जैसे इन दोनों की बेकरी है, ठीक है, इन दोनों का राज्य है विलियम्स अमेरिका, तो हम बाद वाले के साथ अपोस्ट्रोफी एस लगाया हमने। लेकिन पोजेशन जब आपको अलग अलग दिखाना हो, सेंस होता है कि इसका दोनों का अलग अलग है, each of two or more connected nouns implying separate possession must take possessive sign, ठीक है। जैसे Raja Rao's and R K Narayan novels, ठीक है, राजा राव की नावल नावल और आर के नारायण की नावल्स, ओके, अलग अलग है ना, तो हमने दोनों के साथ लगाया। गोल्डस्मिथ्स एंड कॉपर्स, दोनों इसमें पोएट है, कॉपर भी और ये आपका सॉरी और आपका ये गोल्डस्मिथ भी, तो दोनों पोएम इकट्ठे नहीं है, अलग अलग है, तो इसलिए हमने अपोस्ट्रोफी साइन भी दोनों के साथ लगाया। ये था पॉजेसिव साइन बनाने के तरीके, यानी how plurals are formed. Next, कहाँ कहाँ पर यूज करेंगे इस पॉजेसिव साइन को, पॉजेसिव केस को, क्योंकि हम काके के लिए ऑफ भी यूज करते हैं, तो जहाँ हम इसका प्रयोग नहीं करेंगे वहाँ हम ऑफ का यूज करेंगे। ऑफ पहले आता है, पॉजेसिव साइन बाद में आता है। कहाँ यूज करेंगे देखिए, जैसे the possessive case is now use, is now, ध्यान रखना आजकल use chiefly with names of living things, मुख्य तौर से किसके साथ करते हैं, लिविंग थिंग्स के, लिविंग बीइंग के साथ। जैसे the governor's bodyguard, the lion's mane. So हमें क्या करना होगा, जैसे आप यहाँ पर टेबल है, ठीक है, बुक है, तो हमने क्या किया, इनके टेबल्स नहीं बोलेंगे, टेबल्स लेग्स नहीं बोलेंगे, बुक्स कवर नहीं बोलेंगे, ये गलत हो जाएगा। तो हम क्या बोलेंगे, ऑफ का यूज करेंगे, the leg of the table. Of कहाँ लगाया हमने, टेबल से पहले, और फिर जो चीज है उसकी उसको ऑफ से पहले लगाते हैं, ठीक है। टेबल्स लेग ऐसे कर दिया ना, लेकिन इसमें हम कर नहीं सकते कि नॉन लिविंग है, तो हम क्या करें, ऑफ लगाएँगे। तो ऑफ कहाँ लगाएँगे, द टेबल से पहले ऑफ, और फिर लेग कहाँ लगाएँगे, ऑफ से पहले, यानी the leg of the table. Clear.
इसी तरह से आप द, आप ये देख रहे हैं आप रूफ, ऐसा नहीं करेंगे हाउस इज रूफ, क्या करेंगे roof of the house, the roof of the house. लेकिन ये एक्सेप्शन है, लिविंग नहीं है, लिविंग बीइंग नहीं, फिर भी के साथ यूज करते हैं। वो कौन कौन से केस है? But possessive sign use with names of personified objects. मैंने बताया था पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स पहले वाले वीडियो के अंदर, ऐसे ऑब्जेक्ट्स जिस जो पर्सन्स नहीं है, ऑब्जेक्ट्स हैं, लेकिन उनको हम ट्रीट कैसे करते हैं, जैसे कि वो पर्सन हो तो उनको पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स कहा जाता है। उसमें जैसे कंट्री का पता, नेचर बताया था, फॉर्चून, ठीक है, ड्यूटी, डेथ, ये है, तो इनके साथ भी हम पॉजेसिव साइन यूज कर सकते हैं। India's heroes, nature's law, fortune's favourite, at duty's call, at death's door. Next, possessive sign is also used with nouns denoting time, space और वेट। समय को बताने वाले, स्पेस दूरी को बताने वाले, वजन को बताने वाले नाउन के साथ भी हम अपोस्ट्रोफी एस का प्रयोग करते हैं काके के लिए, जैसे stone's throw, a foot's length, a pound's weight वगैरह। नेक्स्ट है the following phrases. Idiom phrases होते हैं ना, वो जैसे जो प्रचलित फ्रेजेस, स्टीरियोटाइप, वो जैसे यूज होते आए हैं वैसे यूज होंगे, उसमें जो रूल है उसकी बात नहीं करेंगे। ठीक, ठीक है। क्या जैसे इनको आप याद कर लीजिए, at his fingers ends, okay, for mercy's sake, to his heart content, at his wits end, a boat's crew. ठीक है, जो ऊपर बताया उसके रूल में कवर नहीं होते, लेकिन ये फ्रेजेस ऐसे यूज होते हैं, इनको ऐसे ही यूज करना है, इसमें गलत नहीं माना जाएगा। हाँ, हाउस इज रूफ कर देंगे तो गलत माना जाएगा। Next, the possessive of a proper name और a noun denoting a trade, profession और relationship may be used to denote a building और प्लेस ऑफ बिजनेस, जैसे church, house, school, college, shop, hospital, theatre etcetera. देखिए जैसे she has gone to the bakers, bakers का मतलब है बेकर्स शॉप, ठीक है। Tonight I am dining at my uncle's, uncle's का मतलब है uncle's house. Can you tell me the way to Saint Paul's, church का नाम, तो सेंट पॉल, सेंट पॉल्स का मतलब Saint Paul church. I attend the town high school but my cousin attends Saint Xavier's, Saint Xavier's का मतलब है Saint Xavier school. He was educated at Saint Joseph's, जो सेंट जोसेफ स्कूल, ठीक है, उसके लिए भी यूज करते हैं, आप पोजेशन के यूज नहीं कर रहे हैं हम, तो हमने नाउन को ओमिट कर दिया, ठीक है, इनको ओमिट कर दिया जाता है, ठीक है, चर्च एटसेट्रा, इनको हम लिखने की जरूरत नहीं होती। अब नेक्स्ट।
अब नाउन इसमें थोड़ा इतना ज़्यादा कुछ नहीं है इसके अंदर, बड़ा सिंपल है कि मीनिंग करने के लिए क्या है इसके अंदर कि द प्राइम मिनिस्टर्स रिसेप्शन का क्या मीनिंग है और the reception of the prime minister का मतलब क्या है, ठीक है। तो ये भी बता देता हूँ थोड़ा सा। अगर हम कहते हैं the prime minister's reception in Delhi, तो क्या मतलब है? प्राइम मिनिस्टर ने जो रिसेप्शन दिल्ली में हेल्ड किया था। और reception of the prime minister कहते हैं, इसका मतलब क्या है कि लोगों ने प्राइम मिनिस्टर का कैसे वेलकम किया, ठीक है। जैसे the love of the father का मतलब क्या है? ए फादर्स लव, और क्या मतलब a child's love of his father, दोनों तो दोनों मीनिंग हो जाते हैं। नाउन इन अपोजिशन मैंने अभी बताया था, क्या करते हैं, जैसे Ram our captain made 50 runs, Ram हमारा जो कैप्टन 50 रन बनाए, तो राम और कैप्टन एक ही व्यक्ति है। राम के बारे में और कुछ पता इंफॉर्मेशन देने के लिए हमने कैप्टन यूज किया, तो एक नाउन के साथ दूसरा नाउन दूसरे की इंफॉर्मेशन देने के लिए यूज होता है, तो उसको नाउन इन अपोजिशन कहा जाता है। तो यहाँ पर आवर कैप्टन क्या है, नाउन इन अपोजिशन में है। तो इसमें देख पढ़ लीजिए, we see that Ram and our captain are one and the same person, एक ही व्यक्ति के लिए दोनों यूज हुए हैं। The noun captain follows the noun Ram, Ram के बाद यूज हुआ। सिंपल क्या करने के लिए, पहले राम को एक्सप्लेन करने के लिए कौन से राम की बात कर रहा हूं, राम का ही है तो मैं कौन से राम की बात कर रहा हूं, उस राम की बात कर हमारे कैप्टन है। When one noun follows another to describe it, एक नाउन ठीक, ठीक है दूसरे नाउन के पीछे आता है, जैसे पीछे आया इसको पहले वाले को डिस्क्राइब करने के लिए, तो उसको क्या बोलते हैं, जो नाउन बाद में आ रहा है, जो फॉलो कर रहा है, ये नाउन इन अपोजिशन है, ठीक है। जिस जो पहले नाउन आया उसके अपोजिशन में इसको यूज किया गया। जैसे यहाँ पर कैप्टन क्या है, नाउन इन अपोजिशन, किसके अपोजिशन में है, राम के अपोजिशन में है, ठीक है। यहाँ पर अपोजि वैसे अपोजिशन का मीनिंग अलग होता है, अप्रोप्रिएट होता है, लेकिन यहाँ पर अपोजिशन का मीनिंग है प्लेसिंग नियर, प्लेसिंग नियर। और आप स्पेलिंग देख लेना, ओ नहीं है यहाँ पर, अपोजिशन है यहाँ पर, ठीक है, A P not O P. In the above sentence the noun captain is in is in opposition to the noun Ram and is in nominative case, क्योंकि ये नाउन इन अपोजिशन केस वही माना जाता है जिसके अपोजिशन में आता है, क्योंकि यहाँ पर राम नॉमिनेटिव केस में है तो उसके अपोजिशन में जो आएगा वो भी नॉमिनेटिव केस में ही कहलाता है, कहने का मतलब ये है, ठीक है। चलिए, तो यही बताया ये noun in apposition is in the same case as in the noun noun which it explains. जिस नाउन को एक्सप्लेन करता हो, जिस केस का है, उसी नाउन का नाउन इन अपोजिशन माना जाता।
Next, in the above sentence the noun captain is in opposition to the noun Ram and is in the nominative case because Ram is in the nominative case. ठीक है, और एग्जांपल देखिए, Kabir the great reformer was a weaver. तो इसमें बताया कि किस केस में कबीर के उसमें आया, तो रिफॉर्मर के नॉमिनेटिव केस में। Yesterday I met your uncle the doctor. अब अंकल किसमें है, ऑब्जेक्ट में, तो उसके अपोजिशन में तो डॉक्टर भी क्या, क्या हो जाएगा, ये भी एक्यूजेटिव केस ऐसे ना आपका, एक्यूजेटिव केस या ऑब्जेक्टिव केस माना जाएगा। हैव यू सीन, ये आपका गांगुली द आर्टिस्ट ड्राइंग्स, तो यहाँ पर गांग-, गांगुली की हो ना, तो आर्टिस्ट भी अपोजिशन, तो ये भी अपोजिशन में कहलाएगा। देखो साइन कहाँ लगाया हमने, अपोजिट साइन बाद वाले के साथ लगाया। ऊपर बताया था ना, अगर कोई नाउन इन अपोजिशन होता है पोजेसिव साइन बाद वाले के साथ लगता है। तो गांगुली की है ना यार, गांगुली जो आर्टिस्ट है उसकी ड्राइंग की बात हो रही है, तो गांगुली की ड्राइंग है, लेकिन बाद में आर्टिस्ट आया उसी को एक्सप्लेन करना नाउन इन अपोजिशन, अपोजिशन कहाँ इसका हमने कहाँ लगाया, पोजेसिव साइन बाद वाले के साथ लगाया। ठीक है, चलिए, तो ये थे आपके Noun Case। इसमें ये जो एक चीज मैं आप बता दूं, बीच में आया था ऑब्जेक्टिव केस, उसके अंदर जिसमें दो नाउन थे, जैसे है ना यहाँ पर गेव, ये राम गेव हरी ए बॉल, तो यहाँ पर जब इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट के रूप में होता है तो इसको हम डेटिव केस में बोलते हैं। किस केस में बोलते हैं, डेटिव केस। इसका डेटिव केस अलग किताबों के अंदर इसका उस डेटिव केस भी नाम दिया होता है, डेटिव केस। ओके, लेकिन यहाँ पर ये टू के परिपोजिशन, टू के ऑब्जेक्ट के रूप में है तो ये ऑब्जेक्टिव केस में कहलाएगा। केवल जब इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट के रूप में यूज होता है तब डेटिव केस में कहा जाता है। और एक है जैसे कहता है Ram what are you doing, यहाँ पर राम मैंने किस लिए यूज किया, सामने वाले को एड्रेस करने के लिए, उसको पुकारने के लिए, तो उसको बोला जाता है वोकेटिव केस। क्या जब भी हम नाउन को यूज करते हैं for the purpose of calling, ठीक है, when the noun is used for the purpose of addressing, जैसे राम, ठीक है, do not make noise, तो राम यू सब्जेक्ट है ना, लेकिन उसको तो यू को हम लिखते हैं, तो राम यहाँ कोमा लगाते हैं, do not, don't make a noise. तो यहाँ पर जब एड्रेस पर यानी किसको मैं कह रहा हूँ, उसको, उसका अटेंशन खींचने के लिए यूज किया तो उसको कहते हैं किस केस में, कि ये वोकेटिव केस में है। किस केस में है, वोकेटिव केस। कुछ किताबों में दिया होता है, कुछ किताबों में नहीं दिया होता। जैसे यहाँ पर नहीं दिया हुआ तो मैं बता देता हूँ। तो मैंने छह केसेस बताया आपको।
वर्ब के सब्जेक्ट के रूप में यूज हो तो नॉमिनेटिव केस, वर्ब के ऑब्जेक्ट के रूप में यूज हो तो एक्यूजेटिव केस, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में हो तो ऑब्जेक्टिव केस। ऑब्जेक्टिव और एक्यूजेटिव दोनों सेम नाम है। अधिकार स्वामित्व के लिए आए, काइंड प्रकार के बताने के लिए आए तो अपोस्ट्रोफी एस लगाकर चेंज करते हैं तो उसको कहा जाता है पजेसिव केस, या उसका दूसरा नाम जेनेटिव केस भी है, ठीक है। और अगर किसी कुछ ऐसी वर्ब है जिसका दो, दो ऑब्जेक्ट हो सकते हैं, एक व्यक्ति और एक वो चीज, जिसका, जिसका मतलब होता है देना या किसी के लिए कुछ करना। तो एक तो वो व्यक्ति जिसको दिया गया और एक वो चीज जो दी गई। तो जब उसको हम पोजीशन में वर्ब के तुरंत बाद व्यक्ति को लिखते हैं और उसके बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट को लिखते हैं, तो जो व्यक्ति है उसको इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट कह लेते हैं, कहते हैं, और उसका बोलते हैं डेटिव केस में। किस केस में है ये? डेटिव केस में। और एक नाउन को और पीछे को दूसरा नाउन हम लिखते हैं पहले वाले नाउन को एक्सप्लेन करने के लिए उसको, तो जो दूसरा नाउन आया है उसको बोलते हैं in opposition, noun in opposition, ठीक है। और इसमें ये भी बताया कि जिस नाउन के अपोजिशन में आया वो जिस केस में है उसी केस में नाउन इन अपोजिशन कहलाता है। वो अगर सब्जेक्ट है जिसके केस अपोजिशन में आया है तो ये भी नॉमिनेटिव केस में, नाउन इन अपोजिशन भी एक्यूजेटिव केस में। अगर जिसके अपोजिशन में आया है वो ऑब्जेक्ट है तो नाउन इन अपोजिशन भी एक्यूजेटिव केस में। वो अगर पॉजेसिव केस में है जिसके अपोजिशन में आया तो नाउन इन अपोजिशन भी पॉजेसिव केस में। क्लियर? तो ये पांच हो गए। एक केस मैंने बताया जब किसी नाउन को, नाउन या प्रोनाउन को यूज करते हैं for the purpose of calling और एड्रेसिंग, तो उसको बोलते हैं ये वोकेटिव केस में। तो ये थे वोकेटिव मतलब के पूरे केसेस। तो नाउन का चैप्टर यहाँ कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद हम करेंगे adjective. Thank you for watching. कोई भी कमेंट अगर आपको मतलब कुछ आपको कुछ पूछना है, कुछ और आपको एक्सप्लेनेशन चाहिए या कोई चीज़ नहीं समझ में आए तो आप पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, या आप कुछ और चाह, कोई वीडियो चाहते हैं भाई इस पे टॉपिक पे थोड़ा और एक्सप्लेन किया जाए, आप कमेंट कर दीजिए, ठीक है। आपको कंटेंट अगर पसंद आता हो तो आप लाइक भी कर दीजिए और दूसरों को भला हो जाए उसके लिए शेयर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि बीच बीच में जो भी और कोई आपको नोटिफिकेशन भेजना हो तो आपको तुरंत आपको प्राप्त हो जाए कि कौन सा वीडियो डाला है, कि हम क्या आगे कौन सा आगे लाइव करने जा रहे हैं। क्योंकि ये तो अभी एक वीकली क्लास है, इसके अलावा भी हम बहुत कुछ करते हैं, अभी स्टार्ट करेंगे, ठीक है। थोड़ा सर्दी कम हो जाएंगी तो। Okay, thank you for watching.